Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे chapter third flowers and fruits. Okay, और इस चैप्टर के पहले के जो video lesson है उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए जो कि आपको दिख रहा होगा स्क्रीन में राइट साइड कॉर्नर पर, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं और समझते हैं क्या कुछ है इस चैप्टर के बारे में। कहता है flower is a colourful and beautiful part of a plant. Okay, plant का जो फ्लावर होता है वो क्या होता है ना, कलरफुल पार्ट होता है और ब्यूटीफुल होता है। हम लोग फ्लावर की ओर अट्रैक्ट हो जाते हैं। ओके, कहता है it generally has a pleasant fragrance. Okay, जो फ्लावर्स होते हैं ना उसमें जो फ्रेगरेंस होता है वो कैसा होता है, प्लीजेंट होता है। प्लीजेंट कहने का मतलब मधुर है ना, जो हम लोगों को मन मोह लेता है। Okay, most flowers have attractive colours. अब जितने फ्लावर्स होते हैं उसमें से कुछ कुछ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, हम लोगों को अट्रैक्ट करता है अपनी ओर। Okay, some flowers do not have attractive colours but have very pleasant fragrance. देखिए क्या कहता है, कुछ कुछ फ्लावर्स ऐसे हैं, सम फ्लावर्स ऐसे हैं जिसमें अट्रैक्टिव कलर तो नहीं होता है, कलर उसका उतना अट्रैक्टिव नहीं होगा, लेकिन उसका जो फ्रेगरेंस होगा ना वो बहुत ज़्यादा प्लीजेंट होगा। प्लीजेंट मतलब मनमोहक होगा, है ना, हम लोगों के मन को अट्रैक्ट कर लेता है। ओके, अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे कौन-कौन से फ्लावर्स हैं, जैसे चंपा हो गया, मोतिया हो गया, चमेली हो गया, ये सब कुछ ऐसे फ्लावर्स हैं ना जिसका मनमोहक यानी कि प्लेजेंट फ्रेगरेंस होता है। Okay, are some of such fragrant flowers, ये सब फ्रेगरेंट फ्लावर्स कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि इसका जो फ्रेगरेंस होता है बहुत ज़्यादा ही मनमोहक होता है। ओके, ये हमने देख लिया। तो यहाँ पे देखिए हम लोग तरह तरह के फ्लावर्स को देख पा रहे हैं इस पिक्चर में, है ना। पिक्चर दिखाया गया, यहाँ पे वैरायटी ऑफ फ्लावर्स दिखाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट लाइन को हम लोग पढ़ते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ हमारे पास है, कहता है a flower develops from a bud. एक फ्लावर जो होता है, एक जो फूल है जो आप देखते हैं वो कहाँ कहाँ से डेवलप होता है, तो उसका जो डेवलप होता है उसको हम लोग बड कहते हैं। यानी शुरुआती पॉइंट जो होता है, स्टार्टिंग में फ्लावर का जो पोजीशन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, बड कहते हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं बड को दिखाया गया, ये देखिए। ओके, ये सब क्या है ना, बड है, है ना, फ्लावर्स खिलने के पहले का पोजीशन है। ओके, शुरुआती पोजीशन पे देखिए आगे कहेंगे the buds of the buds of different flowers vary in their size and shape. जो फ्लावर्स होते हैं अलग-अलग फ्लावर्स के, अगर हम बर्ड्स की बात करें तो उसका बर्ड्स का शेप एंड साइज क्या होता है, अलग-अलग होता है। जितने भी फ्लावर्स हैं सभी का बर्ड का साइज और शेप एक जैसा नहीं होता है, ये हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे।
Next, the bud of a plant is generally covered with green leaves. जो बर्ड होता है वो किससे कवर होता है? तो ग्रीन लीव से कवर्ड होता है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में, ये जो बर्ड दिखाया गया है इसमें देखिए इसके चारों तरफ क्या है ना, ग्रीन, अ, ग्रीन लीव से ये कवर्ड है। ओके, ये कुछ कहा जा रहा है हम लोगों को। अब ये जो ग्रीन लीव्स है ना, ये क्या करते हैं, these leaves protect the bud and help it to bloom into a flower. ये जो बर्ड है, ये बर्ड, अ, फ्लावर को प्रोटेक्ट करके रखते हैं। प्रोटेक्ट करने का मतलब उसको सेव रखते हैं, बचा के रखते हैं ताकि वो ब्लूम कर सके, खिल सके। ओके, ये चीज़ है। तो ये हम लोग ने देख लिया फ्लावर्स के, यहाँ पे बर्ड्स को भी हम लोगों ने देख लिया। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बर्ड्स ऑफ डिफरेंट फ्लावर्स, और ये देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है हम लोगों को। चलिए नेक्स्ट लाइन हम लोग देखते हैं क्या कहता है। Uh, flowers have different shapes and sizes. Uh, जितने भी फ्लावर्स होते हैं ना, उसका शेप और साइज एक जैसा नहीं होता है, बल्कि सब डिफरेंट होते हैं, डिफरेंट शेप एंड साइज के होते हैं। Some flowers are like a bell, कुछ कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिसका शेप कैसा होता है, अ बेल, घंटी की तरह। Okay, some are like a plate, कुछ कुछ प्लेट के जैसे होते हैं, प्लेट शेप के होते हैं। और वहीं पर बात करें, आ, और अ बाउल, है ना, कुछ कुछ कटोरे के टाइप का होते हैं। And some are like a brush, है ना, कुछ कुछ ब्रश के जैसे होते हैं। तो जितने भी फ्लावर्स हैं सभी का शेप एक जैसा नहीं है, ये हम लोग को यहाँ पे कहा जा रहा है। नाउ नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं, some flowers bloom singly whereas other blooms in bunches. कुछ कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो अकेले खिलते हैं, ओके, और कुछ कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो बंच में खिलते हैं। बंचेज में खिलने का मतलब ग्रुप में खिलते हैं। ओके, तो आप यहाँ देखिए ये हमारा जो दिख रहा है ये अकेला है, ये rose plant. Okay, rose flowers अकेला ब्लूम करता है। वहीं पर हम आगे बात कर लेते हैं तो ये देखिए हमारे पास क्या है, चमेली, है ना, ये बंचेज में खिल रहे हैं, ग्रुप में खिलते हैं। ओके, तो ये कुछ है। यहाँ देखिए सदाबहार, है ना, तो ये हम लोग समझ गए कि कुछ कुछ फ्लावर्स ऐसे हैं जो अकेले खिलते हैं और कुछ कुछ यहाँ पे बंच में यानी ग्रुप में खिल रहे होते हैं। नाउ फ्लावर्स मेक फ्रूट्स, आ, जो फ्लावर्स होते हैं उससे क्या बनता है, उससे बनता है फ्रूट, ये हम लोग ध्यान रखेंगे। Most of the fruits bear seeds. अब जितने, आ, जो फ्रूट्स होते हैं ना, फ्रूट्स के अंदर क्या पाए जाते हैं, सीड्स पाए जाते हैं। और these seeds in turn can grow into more plants. और ये जो सीड्स हैं ये सीड्स नए प्लांट्स के रूप में ग्रो कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ बेसिकली लर्न क्या करेंगे ना, ये जो फ्लावर है इससे क्या बन रहा होता है, इससे बन रहा होता है फ्रूट। अब ये जो फ्रूट है इस फ्रूट से, फ्रूट्स के अंदर क्या रहते हैं ना, सीड्स रहते हैं। ओके, और ये जो सीड हो गया ये सीड आपका चेंज होता है किसमें, प्लांट्स में। ओके, तो ये अपना एक स्टेप हो गया, फ्लावर से फ्रूट्स एंड फ्रूट्स के अंदर सीड, और सीड से क्या बन गया, अपना प्लांट बन गया। ओके, तो ये हमने देख लिया। अब यहाँ आगे हमारे पास क्या है ना, एक्टिविटी है। एक्टिविटी में क्या कहता है, कह रहा है ऑब्जर्व एनी बर्ड, है ना, आप बर्ड को ध्यान से देखिए। Find and write, find and write two differences between a bird and a flower. एक बर्ड और एक फ्लावर में क्या डिफरेंस है, ये आपको यहाँ पे नोट करने के लिए कहा गया है। तो आप बताइए, बर्ड और फ्लावर तो एक ही नहीं होते, दोनों में कुछ ना कुछ तो डिफरेंस ज़रूर होता है। तो आइए यहाँ पे हम नोट कर लेते हैं डिफरेंस को। तो देखिए यहाँ पे हम लोग फर्स्ट पॉइंट क्या लिखेंगे, अ बर्ड, एक जो बर्ड होता है वो क्या होता है, छोटा होता है। A bird is a smaller than a flower, है ना, एक फूल से छोटा होता है किसका साइज, तो बर्ड का साइज ही हमने फर्स्ट पॉइंट नोट किया। अभी हम सेकेंड पॉइंट को भी नोट कर लेते हैं। तो हम सेकेंड पॉइंट यहाँ पे नोट कर सकते हैं, a bird is green in colour. एक जो बर्ड होता है कली, वो किस कलर का होता है, जनरली ग्रीन कलर का होता है। लेकिन हम फ्लावर्स की बात करते हैं तो फ्लावर्स के कलर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। ओके, तो ये हमने यहाँ पे नोट कर लिया। चलिए अब हम नेक्स्ट हमारे पास आता है सीजनल फ्लावर्स के बारे में हम लोग चेक करते हैं। तो आइए सीजनल फ्लावर्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और यहाँ पे कहता है we see different flowers in different seasons, है ना, अलग अलग सीजन्स में हम लोग अलग अलग फ्लावर्स को देखते हैं। इन समर, अगर हम समर सीजन की बात करें, you must have seen chameli, motia, sadabahar, China rose, lily flowers, है ना, ब्लूमिंग इन गार्डन। अगर हम अपने गार्डन में ध्यान से देखें तो समर सीजन में ये सब फ्लावर्स हमको ग्रो करते हुए, खिलते हुए देखने को मिल जाते हैं। तो ये सब फ्लावर्स को हम लोग क्या कहेंगे ना, समर सीजनल फ्लावर्स कहेंगे। वहीं दूसरी ओर अगर हम विंटर सीजन की बात करते हैं तो इन विंटर, विंटर सीजन में कौन-कौन से फ्लावर्स देखने को मिलेंगे, तो ये हमारे पास dahlia, rose, chrysanthemum are some of the commonly seen flowers in winter season. तो अगर हम लोगों से पूछा जाता है कि बताइए विंटर में कौन-कौन से फ्लावर्स हमको देखने को मिलेंगे, तो हम बड़े ही आसानी से ये सब नेम बता सकते हैं। और अगर बोला जाए कि अगर समर सीजन में कौन-कौन रफ्लेसिया अर्नोल्डी, ये हमारा क्या हो गया ना, सबसे बड़ा फ्लावर हो गया दुनिया भर में। ओके, तो ये हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे।
स्मॉलेस्ट फ्लावर और बिगेस्ट लार्जेस्ट फ्लावर, दोनों का नाम हम लोग लर्न करेंगे। हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोगों को दे दे। चलिए नेक्स्ट हमारे पास आता है यूजेज ऑफ फ्लावर्स, इसको हम लोग देख लेते हैं। और यहाँ पे हमारे पास है in our day to day life. अगर डे टू डे लाइफ की हम बात करें, we use flowers in different way. हम फ्लावर्स का अलग अलग पर्पस के लिए यूज कर रहे होते हैं। इसमें से हम देखेंगे पहला, some flowers have a very pleasant fragrance. कुछ कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिसका फ्रेगरेंस बहुत ही प्लीजेंट होता है, है ना, मधुर होता है, उसका मनमोह मनमोहक होता है। These are used for making perfumes. और इस तरह के फ्लावर्स को हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं, तो परफ्यूम्स बनाने के लिए। अब इसमें से कौन-कौन से फ्लावर्स आएंगे, तो अपना है रोज, जैस्मीन, है ना, और कियोरा और यहाँ लेवेंडर, ये सब कुछ ऐसे फ्लावर्स हैं जिसका हम लोग यूज करते हैं परफ्यूम्स बनाने के लिए। आगे हमारे पास है some flowers can be cooked and eaten like a vegetable. कुछ कुछ ऐसे फ्लावर्स हैं जिसको हम लोग कुकिंग करते हैं यानी पका के खाते हैं एज ए वेजिटेबल, वेजिटेबल की तरह। और इसमें से कौन-कौन से फ्लावर्स हैं, तो यहाँ पे हमारे पास कचनार, बनाना, है ना, शाहजहान, ये सब कुछ ऐसे फ्लावर्स हैं जिसका हम लोग एज ए वेजिटेबल यूज कर रहे होते हैं। और इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स में इसका उपयोग होता। अब यहाँ पे हम पिक्चर भी देख पा रहे हैं अलग-अलग फ्लावर्स का। ये देखिए कियोरा दिखाया गया है, लेवेंडर दिखाया गया है, आ, बनाना दिखाया गया है, कचनार है, सहजान है, ये सब फ्लावर्स है जिसका हम लोग यूज कर रहे होते हैं। तो चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं। यहाँ पे कहा गया है some flowers are used as as medicines. कुछ कुछ ऐसे फ्लावर्स हैं जिसका हम लोग मेडिसिन यानी दवा के रूप में प्रयोग में लाते हैं। और उसमें से कौन कौन है, तो क्लोव, है ना, जो क्लोव है इसका उपयोग होता है as a medicine. Cloves are dried flower buds from the from the clove plant. Clove का जो प्लांट है ना, उससे हम लोग को क्लोव्स मिल रहा होता है और इसका हम लोग यूज करते हैं as a medicine. The oil extracted from cloves is used as a medicine, है ना। ऑयल जो हमको मिलता है, ऑयल जो हमको मिलता है कहाँ से, तो क्लोव से, जिसको हम लोग क्लोव ऑयल भी के कोयल क्लोव ऑयल के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो जो क्लोव ऑयल है आ, इसका यूज किस लिए होता है, मेडिसिन के रूप में हो रहा होता है, दवा के रूप में होता है। Similarly lotion made from arnica flower, arnica flower से जो बॉडी लोशन बनेगा, है ना, is use to cure wounds and injury. जब भी चोट लग जाता है, घाव हो जाता है, तो उसको हम उस पर अप्लाई कर देते हैं तो वहाँ से भी वो ठीक हो जाता है। ओके, तो ये कुछ फ्लावर्स हैं जिसका हम लोग मेडिसिन के रूप में यूज करते हैं, ये हम लोग लर्न कर लेंगे। Rose water is use as a medicine. देखिए रोज वाटर का किस लिए यूज हो रहा है, तो एज ए मेडिसिन यूज हम लोग इसको करते हैं।
And also for adding flavour to sweets and drinks, है ना। जो स्वीट्स हम लोग को मार्केट में देखने को मिलते हैं ना, वो स्वीट्स में अगर हमको फ्लेवर ऐड करना है तो हम लोग किसका यूज करते हैं यहाँ पे, रोज फ्लावर का उपयोग कर लेते हैं। नेक्स्ट यूजेज की बात करते हैं तो कहता है flowers are also used in preparing cosmetics. तो कॉस्मेटिक्स तो हम लोग जान ही रहे हैं, है ना, ब्यूटी के लिए जो भी आ, सब मटेरियल यूज होते हैं, ओके, जैसे क्रीम हो गए, पाउडर हो गए, है ना, ये सब जो हमारे यूज होते हैं उसको हम लोग कॉस्मेटिक्स कैटेगरी में रखते हैं। तो कॉस्मेटिक्स के लिए भी ना हम लोग फ्लावर्स का यूज कर रहे होते हैं। Now flowers like marigold and zinnia are used for making colours. देखिए ये जो हमारा मेरीगोल्ड प्लांट है और ये जेनिया जो है, इसका हम लोग किस में यूज करते हैं, तो फॉर मेकिंग कलर्स, है ना, कलर्स बनाने के लिए हम इसका उपयोग कर रहे होते हैं। These colours are then use to dye clothes. अब ये जो कलर हमको यहाँ से मिलेंगे, इस कलर का हम यूज क्या करेंगे, तो कपड़े को कलर करने के लिए। जो कपड़ा हम लोग पहनते हैं उसमें तरह तरह के कपड़े, रंग रंग के कपड़े हम लोग पहनते हैं, रंग बिरंगे, ओके। तो वो जो रंग हम लोग देखने को मिलता है वो कहाँ से आ रहा होता है, ये हमारा फ्लावर से मिलता है। ये मेरीगोल्ड को देखिए और ये जेनिया देखिए, है ना, ये दोनों ही फ्लावर से क्या यूज, क्या बनाया जाता है, तो कलर बनाया जाता है। हम लोग लर्न करके रखेंगे। Now flowers are often used for decoration purposes. अब जो फ्लावर है इसका यूज हम लोग किस लिए करते हैं, डेकोरेशन के लिए करते हैं। आप देखते हैं जब भी पार्टी होता है, ओके, ये तो और वहाँ पे डेकोरेशन के लिए यूज किया जाता है। या फिर कुछ फंक्शन होता है तो वहाँ भी फ्लावर्स का यूज होता है डेकोरेशन के लिए। तो ये सारे यूजेज हैं फ्लावर्स के, ओके। तो हम लोग जनरली दो से तीन यूजेज को लर्न करके रखेंगे ताकि हम लोग एग्जाम में आसानी से लिख पाएँ, ओके। अब यहाँ हमारे पास एक्टिविटी है, चलिए एक्टिविटी को हम ध्यान से देखेंगे। आ, क्या कहता है, ask your mother whether she uses flowers as vegetables, if yes note down the names of such flowers. ये क्या कहा गया कि आ हम अपने माँ से पूछेंगे कि आ, कौन से फ्लावर्स का यूज करते हैं वो वेजिटेबल्स के रूप में, या करते भी हैं या नहीं भी करते हैं। अगर फ्लावर्स का उपयोग किया जा रहा है वेजिटेबल्स के रूप में तो कौन-कौन से फ्लावर्स हैं उसका नेम हम लोग यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने यहाँ पे क्या देखा, ये जो हमारा फ्लावर है शाहजहान, है ना, कचनार, बनाना, इसका हम लोग किस लिए यूज़ करते हैं, एज ए वेजिटेबल्स। तो हम लोग यहाँ पे नेम नोट कर लेंगे, शाहजहान, कचनार, ओके, बनाना। तो यहाँ पे हमारा ये फ्लावर्स का नेम आ जाएंगे। चलिए, या फिर और कुछ और भी आप नेम लिख सकते हैं, ओके। नेक्स्ट दूसरा है यहाँ पे B number, write down your few places where you have seen flowers used as a decorative material. कुछ ऐसे प्लेसेस के नेम आपको लिखने के लिए कहा गया है जहां पे फ्लावर्स का उपयोग होता है डेकोरेशन पर्पस के लिए। तो आप बताइए कौन-कौन से प्लेसेस हैं जहां पर फ्लावर का यूज होता है डेकोरेटिव मटेरियल के रूप में। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं स्कूल्स, ओके, स्कूल्स है ना, ये आप कुछ और भी लिख सकते हैं, स्कूल्स हो गए, ऑफिसेस हो गए, आ, कुछ कुछ रिलीजियस प्लेसेस जैसे हो गए टेम्पल, है ना। तो ये सब जगह पे हम लोग क्या यूज़ करते हैं फ्लावर्स को, किस लिए, तो डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं। ओके, चलिए ये आप तो नोट ही कर लेंगे। नेक्स्ट अगला एक्टिविटी हम यहाँ पे देख लेते हैं और ये कहता है have you ever visited a florist, क्या आपने कभी फ्लोरिस्ट को विजिट किया है, फ्लोरिस्ट को आपने देखा है। फ्लोरिस्ट मतलब क्या हो रहा है, जो फ्लावर्स को बेच रहा होता है उसको हम लोग फ्लोरिस्ट कहते हैं। There one can see many types of flower arrangements in bouquet. जो भी व्यक्ति वहाँ जाता है, अगर कोई वहाँ जाता है फ्लोरिस्ट के पास, तो वहाँ पे जो बुके होता है, गुलदस्ता जिसको हम लोग कहते हैं, ओके, तो बुके में अलग-अलग टाइप के फ्लावर्स को देख सकते हैं हम लोग, और वो सारे फ्लावर्स ना अरेंज रहते हैं। अरेंजमेंट मतलब सारे फ्लावर्स एक निश्चित रूप से अरेंज किए होते हैं ताकि हमको अट्रैक्टिव देखने में लगे। ओके, नाउ अभी यहाँ से क्वेश्चन करता है, visit a florist and gather the necessary information to do the following task. Okay, आप ये सब uh, करेंगे इंफॉर्मेशन, क्या करेंगे, write the name of any two flowers available with the florist. दो ऐसे फ्लावर्स के नेम लिखिए जो फ्लोरिस्ट के पास अवेलेबल हो। तो आप बड़े ही आसानी से लिख सकते हैं। यहाँ पर आप कुछ भी लिखिए, जैसे रोज़ लिख दिए है ना, आप यहाँ पे मेरी गोल्ड लिख सकते हैं। ओके, तो आपकी इच्छा, आप कुछ भी लिख लीजिए जो उसके पास अवेलेबल है। दूसरा बी नंबर पे ध्यान दीजिए, कहता है name any two types of flowers which remain in great demand throughout the year. दो ऐसे फ्लावर्स के नेम लिखने हैं जो वर्ष भर में ज़्यादा डिमांड में रहते हैं, यानी जिसकी मांग बहुत ज़्यादा होती है पूरे साल। तो आप यहाँ पे रोज़ लिख सकते हैं, क्योंकि रोज़ का डिमांड बहुत ज़्यादा होता है। और दूसरा आप चाहें तो यहाँ पे मेरी गोल्ड का भी नाम लिख सकते हैं, आपकी इच्छा, और कुछ भी आपको दिमाग में हो तो आप नोट कर लीजिए। यहाँ पे आपका आंसर गलत नहीं होगा, आप कुछ भी आंसर दे सकते हैं। आगे कहता है where does the florist bring these flowers from. ये जो फ्लोरिस्ट है यानी फूल वाला है, इसके पास फूल कहाँ से आता है? तो इसका आंसर आप कुछ भी ले सकते हैं। हो सकता है कि उसके पास गार्डन हो, ओके, या उसके पास अगर गार्डन नहीं हो तो वो किसी दूसरे आदमी से परचेज करके लाता हो और बेचता हो, ये कुछ भी हो सकता है आपका आंसर। नेक्स्ट हम देखेंगे list down the different types of materials used by the florist for making bouquet. तो गुलदस्ता बनाने के लिए ये अपना बुके जो है, है ना, फूलों का गुच्छ जिसको हम लोग कहते हैं, तो ये बुके बनाने के लिए एक फ्लोरिस्ट क्या मटेरियल यूज करता है? तो आप लिख सकते हैं जैसे थ्रेड, है ना, थ्रेड का एग्जांपल ले लीजिए, और आप स्टिक्स को लिख लीजिए, और आप यहाँ पे लिख सकते हैं सेलो टेप, गम्स, ये सब मटेरियल्स का यहाँ पे नाम आप नोट कर लेंगे।
चलिए नेक्स्ट हमारे पास है why do people buy bouquet, है ना। जो uh, व्यक्ति लोग हैं, पीपल जो है ना, वो बुके क्यों परचेज करते हैं, क्यों खरीदते हैं? तो इसलिए डेकोरेटिव पर्पस के लिए आप लोग नोट कर लीजिए, या फिर किसी को उपहार के रूप में देने के लिए, एज ए गिफ्ट देने के लिए, है ना, ये हम लोग यहाँ पे नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास पैराग्राफ है, कहता है we have now learn that flowers are use to prepare medicines, है ना, परफ्यूम्स एंड सेंट्स। हमने अभी तक क्या सीख लिया ना, जो फ्लावर्स हैं उसका यूज किस लिए होता है, मेडिसिन के रूप में होता है, परफ्यूम्स के रूप में होता है, और फिर सेंट, ये सब बनाने के लिए होता है। This can also be used as decorative material. It is important therefore to protect flowers from being plucked unnecessarily. इसलिए फ्लावर्स का बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है ना, इसलिए फ्लावर्स को हम लोग अननेसेसरी तौर से नहीं तोड़ेंगे, है ना, हम लोग उसको बचा के रखेंगे, प्रोटेक्ट करके रखेंगे फ्लावर्स को, हम ना तोड़े बिना कारण का। चलिए ये तो था ऑल अबाउट फ्लावर्स। अब यहाँ से हमारा दूसरा टॉपिक शुरू हो जाता है फ्रूट्स के बारे में, और इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे, कहता है we have already read that flowers make fruits. जो फ्लावर्स होते हैं ना, उससे क्या बन रहा होता है, उससे बन रहा होता है फ्रूट्स। ओके, ये हम लोगों ने अभी देख लिया है। Fruits usually store seeds and food in them. जो फ्रूट्स होते हैं वो अपने अंदर क्या स्टोर करके रखते हैं, तो सीड रखते हैं और साथ ही साथ फूड को भी स्टोर करके रखते हैं। We eat fruits because they give nutrition to our body. हमारे बॉडी को जो फ्रूट्स है वो क्या देता है, न्यूट्रिशन देता है, इसलिए ना हम लोग फ्रूट्स को खाते हैं। Okay, now fruits generally have good taste and flavour. जो फ्रूट्स हैं उसका टेस्ट कैसे होता है, अच्छा टेस्ट होता है, उसका फ्लेवर भी अच्छा होता है। ओके, नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ की बात कर लेते हैं। Fruits generally have seeds which produce new plants. देखिए फ्रूट्स के अंदर क्या होते हैं ना, सीड्स छुपाए जाते हैं, और ये सीड्स किस में बन जाते हैं, किसमें कन्वर्ट होते हैं, तो प्लांट्स में कन्वर्ट होते हैं। ये हम लोग लर्न करेंगे। Some fruits like mango, peach, plum have only one seed. कुछ कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जिसमें केवल एक ही सीड पाया जाता है। वो फ्रूट्स जो है ना उसके अंदर केवल एक ही सीड होगा। जैसे मैंगो, मैंगो का आप ध्यान से देखिए, उसके अंदर केवल एक ही सीड पाया जाता है, ओनली वन सीड। ओके, उसी तरह से पीच है, प्लम है, ये सब फ्रूट्स में केवल एक ही सीड पाए जाते हैं। लेकिन कुछ कुछ ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिसमें एक से ज़्यादा सीड पाए जाते हैं।
Some other fruits like lemon, papaya, orange and watermelon have have very many seeds. उसके अंदर ना बहुत सारे सीड्स होते हैं। आप तो वाटरमेलन तो खाए ही होंगे, ओके, आपने ध्यान से देखा होगा वहाँ पे बहुत सारे सीड्स आपको देखने को मिलते हैं। तो दो तरह के फ्रूट्स हो गए ना, जिसमें एक ही सीड हो और जिसमें बहुत सारे सीड हो। तो आप क्या करेंगे, आपका होमवर्क हो गया ना, आप यहाँ पे फ्रूट्स के नेम नोट करेंगे जिसमें एक ही सीड है और वैसे फ्रूट्स के नेम नोट करेंगे जिसमें बहुत सारे सीड पाए जाते हैं। ओके, अब देखिए इंटरेस्टिंग बात है, some varieties of bananas, grapes and papayas do not have any seeds in their fruits. देखिए कुछ कुछ इस तरह के बनाना पाए जाते हैं, ग्रेप्स पाए जाते हैं, पपाया पाए जाते हैं जिसके फ्रूट्स में सीड्स नहीं पाए जाते हैं। आपको तो सुन के अजब लग रहा होगा कि ये सब फ्रूट्स में सीड नहीं पाए जाते हैं। जी हाँ, ये सच है। ओके, कुछ कुछ ऐसे वैरायटी के बनाना हैं जिसके अंदर सीड नहीं पाए जाते हैं। ओके, ये हम लोग लर्न करेंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर हमारे पास एक आ जाता है डू यू नो, ये भी इम्पोर्टेंट है। क्या कहता है, banana has no seeds, it reproduces through its stem. जैसे बनाना में अगर सीड नहीं है तो उसमें से नया प्लांट कैसे तैयार होगा, तो उसमें नया प्लांट उसके स्टेम से तैयार होता है, ये आप याद रखेंगे। अभी हमने क्या देखा कि सीड से क्या तैयार होता है, न्यू प्लांट तैयार होता है। लेकिन जब बनाना में सीड ही नहीं है तो नया प्लांट कैसे बनेगा, तो वहाँ पे जो न्यू प्लांट ग्रो कर रहा होता है वो न्यू प्लांट कैसे ग्रो करता है, तो स्टेम के हेल्प से ग्रो करता है। जैसे रोज, रोज प्लांट आपको अगर लगाना है तो आप क्या करते हैं, रोज के स्टेम को कट करते हैं, उससे आप नया प्लांट ग्रो कर लेते हैं। ओके, उसी तरह से यहाँ पे बनाना के साथ भी हो रहा होता है। अब हमारे पास यहाँ पे कुछ पिक्चर दिखाए गए हैं, है ना, फ्रूट्स के। ओके, आप इसको ध्यान से देखिए और आगे चलिए। हमारे पास अगला टॉपिक है, अगला पैराग्राफ है, कहता है we get different types of fruits in different seasons. In summers we get fruits like muskmelon, watermelon, mango, litchi, jamun. ये सब जो फ्रूट्स के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं ना, ये सब फ्रूट्स हमको कौन सा सीजन में देखने को मिलता है, तो समर सीजन में, है ना, गर्मी के दिनों में हम लोग ये सारे फ्रूट्स को देखते हैं, मार्केट्स में अवेलेबल होता है, हम इसको परचेज करते हैं और खाते भी हैं। ओके, इन विंटर अगर हम लोग ठंडे दिनों की बात करें तो ठंडे दिनों में कौन-कौन से मिलेंगे, ग्रेप्स हो गए, एप्पल्स हो गए, ऑरेंजेज हो गए, है ना, इंडियन गूजबेरी, ये सब फ्रूट्स हमको ठंडे मौसम में देखने को मिलते हैं। तो ये सब जो फ्रूट्स हैं किसी एक खास समय में ही देखने को मिलते हैं, इसलिए ये सब फ्रूट्स को हम लोग क्या कहेंगे ना, सीजनल फ्रूट्स कहते हैं। Such fruits are called seasonal fruits. ये सब फ्रूट्स को हम लोग क्या कहेंगे, सीजनल फ्रूट्स कहेंगे, एक सीजन में हमको देखने को मिलता है।
अब यहाँ पे हमारे पास पिक्चर दिखाया गया है। ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं ये कौन से फ्रूट्स के हैं? समर फ्रूट्स, यानी समर सीजन में हमको देखने को मिलेंगे। और इधर राइट साइड जो हम लोग पिक्चर देख रहे हैं वो कौन से फ्रूट्स के हैं? विंटर सीजन में, विंटर सीजन में हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे पास आता है अगला पैराग्राफ और यहाँ क्या कहता है, there are some fruits like cashew nuts, okay, almonds and walnuts which are first dried and then used. ये सब कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जिसको पहले ड्राई किया जाता है। ड्राई करना मतलब उसमें जो वाटर के पार्टिकल है, यानी वाटर जो उसमें पाया जाता है उसको हटा देना, यानी कि धूप में सुखा देना, आप यूँ समझिए। तो उसको ड्राई कर कर पहले ड्राई किया जाता है और उसके बाद उसको ये उपयोग में लाया जाता है। तो ड्राई करना मतलब आप समझ गए ना, उसको सनलाइट में पहले सुखा दिया जाता है। Next, these dry fruits are often eaten as such. फिर उसको हम लोग जब ड्राई कर दिए उसके बाद हम उसका उपयोग करते हैं अपने डेली लाइफ में। These are also, they are also used in preparing various dishes that are generally eaten during the winter season. अब ये जो फ्रूट्स है ना, इसका हम लोग यूज कहाँ करते हैं, तो अलग-अलग तरह के डिशेस बनाने में हम इसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ओके, तो आप घर में देखते होंगे कि जो आपके स्पेशल डिशेस बनते हैं उसमें ये सब ड्राई फ्रूट्स को क्या किया जाता है, डाल दिया जाता है ताकि वो टेस्टी हो जाए। ओके, नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे अगला पैराग्राफ है, इसमें क्या कहता है, बीटर गार्ड करेला जिसको हम लोग कहते हैं हिंदी में, ओके, एंड गॉड है, जैक फ्रूट हो गया जिसको कटहल के नाम से भी जानते हैं, ब्रिंजाल है ना, ओकरा इसको हम लोग भिंडी के नाम से भी जानते हैं, and tomato are some fruits which are commonly used as vegetables. ये सब कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जिसका हम लोग किस रूप में यूज करते हैं, तो एज ए वेजिटेबल। तो आपसे क्वेश्चन कहा जा सकता है कि ऐसे फ्रूट्स के नेम बताइए जिसको हम लोग वेजिटेबल के रूप में यूज करते हैं, तो आप लिखेंगे ब्रिंजल है ना, ओकरा, टोमेटो, ये सब आप नेम नोट कर लेंगे। नाउ अभी बात करते हैं, some fruits like mango, lemon and strawberries are also used for preparing pickles, chutneys and marmalades. Okay, तो यहाँ पे ये सब कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जिसका हम लोग यूज कर रहे हैं किस रूप में, तो चटनी बनाने के लिए और फिर पिकल्स बनाने के लिए। तो आपको बताइए आपको सबसे अच्छा पिकल कौन सा लगता है? मेरे को तो मैंगो पिकल सबसे अच्छा लगता है। ओके, और चटनी की बात करें तो उसमें से चटनी तो आपका जो मैंगो का कच्चा आम होता है उसका भी चटनी बहुत ज़बरदस्त लगता है, आपको भी लगता होगा। ओके, तो ये सब हमारे यूजेज हो गए किसके, फ्रूट्स के। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे डू यू नो है, कहता है jackfruit is the largest fruit in the world. दुनिया भर में सबसे बड़ा फ्रूट का नाम क्या है, तो जैक फ्रूट। चलिए अब ये जो हमारे चटनी बन जाते हैं या फिर ये मरमलास या पिकल्स, इसको हम लोग क्या करते हैं, कंटेनर में पैक करके रख देते हैं ताकि आगे हम कभी भी इसका उपयोग कर सकें बड़े आसानी से।
तो ये था हमारा चैप्टर। कहता है दस fruits are very useful for, for all of us, इसलिए फ्रूट्स जो है ना हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। तो इस चैप्टर में हम लोगों ने अभी फ्रूट्स और फ्लावर्स दोनों के बारे में जानकारी प्राप्त कर लिया। फ्लावर्स का क्या यूजेज है, ओके, और फ्रूट्स का हमारे जीवन में क्या यूजेज है, ये सब हमने यहाँ पे देख लिया। अभी अगला video lesson जो होगा उस पर हम ना इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर करेंगे। सो उस, अ, वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Okay, so I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.